अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ chicken dumbiryaani और ये बिरयानी बनेगी बिना किसी पैकेट वाले मसाले की। इतनी मज़े की लगती है, ना ही इसमें ज़्यादा ऑयल पड़ेगा, ना ही एकदम आपको हैवी लगेगा आपके पेट को। तो मैं कुछ इसमें यहाँ पे टिप्स दे दूँगी जिससे आपकी चिकन एकदम मज़े की सॉफ्ट बनेगी। आप देख सकते हो एक एक बोटी किस तरीके से एकदम नरम हो गई है और पूरी गल गई है अच्छे से। आलू भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। सेम स्टेप्स फॉलो करना, आपको homemade biryani किस तरीके से ज़बरदस्त एकदम भटियारा स्टाइल बना सकते हैं, इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा फ्रेंड्स। चलिए सबसे पहले मैं आपसे शेयर करती हूँ सारे इंग्रेडिएंट्स जो जो लगेंगे। मैंने एक होल चिकन लिया है जो कि मीडियम पीसेस में कट किए हुए हैं, देख सकते हो यहाँ पे इसमें स्किन लगी हुई है। स्किन लगी हुई आप चिकन कभी कभी लेकर बना के देखिए, एक बार ट्राई कीजिए, इतनी जूसी और सॉफ्ट बनेगी, बिल्कुल बोटियों में ना पूरे टेस्ट आ जाएगा क्योंकि इसमें फ़ैट होता है। अब यहाँ पे गरम मसाले में चार से पाँच पत्ते हैं, तेज़ पत्ता, दो बादियान का फूल, आठ से दस लौंग, दो इलायची और तीन से चार दालचीनी। दही यहाँ पे है डेढ़ कप, तीन टमाटर, चार मीडियम साइज़ की प्याज, सात से आठ मैंने लिया है हरी मिर्च, अदरक और लहसुन जो कि मेरा पेस्ट ख़त्म हो गया तो मैं ग्राइंड कर लूँगी। और ये है दो बड़े साइज़ के आलू जिसे मैंने इस तरीके से बड़े बड़े क्यूब्स की शक्ल में कट कर लिया है। यहाँ पे राइस को एक घंटा हो गया, ये बासमती चावल है। एक घंटा मैंने इसे भिगा के पहले धो दिया है दो पानी से, अब भिगा के मैंने रख दिया है, बिल्कुल पकने के लिए तैयार है। तो ये है सारे सामान, इसमें मैं मैरिनेट कर दूँगी चिकन को। सबसे पहले क्या कर लूँगी मैं, अदरक लहसुन को पेस्ट बना लूँगी। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपसे पहले बताया है, अदरक लहसुन में मैं क्या करती हूँ, लहसुन के छिलटे मैं नहीं निकालती। इससे अदरक लहसुन गाढ़ा भी होता है विद फाइबर के साथ पूरा होता है, क्योंकि छिलटा में पूरा फाइबर होता है ना, तो अगर हम इसको डिस्कार्ड कर देंगे तो एकदम पतला बनता है अदरक लहसुन। तो एकदम मामूली सा पानी डाल के मैं पीसती हूँ। अदरक के छोटे छोटे मैंने देखिए टुकड़े कट कर लिए हैं। ज़्यादा अदरक लहसुन जब लेके आते हैं तो मैं फ्रीज़र में रख देती हूँ सेव करने, ताकि नीचे ख़राब ना हो जाए, काफ़ी दिन होता है तो। तो बस फ्रोज़न मैंने निकाला है ऊपर बर्फ़ में से अदरक लहसुन। अब इसे मैं डायरेक्टली हल्के से पानी से डाल के देखिए पीस रही हूँ। तो हमारा जार इससे गर्म भी नहीं होता ठंडी चीज़ों से, और ब्लेड्स आपकी ख़राब भी नहीं होगी, शार्प होएगी बल्कि ज़्यादा। तो ये अच्छा टिप है, ब्लेड्स को आपको इस तरीके से यूज़ करना ताकि आपका जार ख़राब ना हो। देखिए कितना अच्छा सा पेस्ट बन गया, गाढ़ा सा। चलिए मैरिनेशन स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने मुर्गियों को डाल दिया है स्किन के साथ। चमड़ी के साथ डालने से क्या होता है, ये स्किन जो है ना अंदर ही अंदर पिघलने लगती है और इसका ही फैट बिरयानी में जाता है, इसीलिए ज़्यादा टेस्टी बनती है बिरयानी। तो मैंने क्या किया, बोटियाँ एकदम सूखी लगती है तो इसीलिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें स्लिट लगा देना है। जो भी बिरयानी मसाला होगा वो सारा कुछ अंदर अच्छे से चला जाएगा। और एक एक बोटी इतनी जूसी लगेगी ना फ्रेंड्स कि मैं आपको क्या बताऊँ, क्योंकि सारा मसाला अंदर अच्छे से ये ना पी लेगा, पूरा गोश्त के अंदर मसाला चढ़ जाएगा। अब इसमें डालेंगे तीन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि अभी आपके सामने मैंने फ्रेश ग्राइंड करके रखी हूँ। वन टीस्पून मैंने डाला है नमक, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून मैंने भर के डाला है ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी मिर्च, आधा चम्मच वन हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और ये है डेढ़ कप गाढ़ा दही। दही बहुत अच्छी तरीके से थोड़ा ज़्यादा लीजिए ताकि आप दही ज़्यादा लोगे ना तो आपका मसाला उस हिसाब से ज़्यादा बनेगा। आप देखोगे इतना अच्छा कलर चढ़ेगा ज़बरदस्त, क्योंकि हमने इसमें कश्मीरी मिर्च डाला है और बहुत प्यारा बिरयानी का कलर आएगा बिना किसी बिरयानी मसाला डाले। ये बिना पैकेट वाला अगर आप बना रहे हो तो मैं मेरा secret ingredients आपसे share करूँगी यहाँ पे फ्रेंड्स। ये बस इतने मसाले नॉर्मल डालते हैं लोग, लेकिन अगर आपको इसमें ज़बरदस्त बिरयानी की खुशबू चाहिए बिना केवड़ा एसेंस, बिना बिरयानी मसाले, तो यहाँ पे आपको लेना है
गरम मसाले में जो जायफल होता है ना, एक चुटकी भर आपको डालना है यहाँ पर।
जायफल। ये secret ingredient है फ्रेंड। जब मैं बिरयानी का पैकेट का मसाला नहीं यूज़ करती ना तो मैं इसमें इस तरीके से जायफल डालती हूँ, इतनी ज़बरदस्त खुशबू आती है, पूरा किचन महक उठेगा। आप जायफल ज़रूर यूज़ करें बिरयानी में, लेकिन ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए वरना कड़वा हो जाएगा। इसीलिए मैंने देखा चुटकी भर डाला है इसे, बाद में मैंने एक चुटकी और डाल दिया है क्योंकि मेरी अक्खी चिकन है, मैंने चेक किया ना तो उसमें कम पड़ जाएगा जायफल, और जैसी खुशबू मैं चाह रही हूँ वैसी आएगी नहीं। तो यानी आपको दो चुटकी जितना जायफल डालना है। जो गोल सुपारी के जैसा होता है ना उसे कहते हैं जायफल, वो बहुत खुशबूदार होता है। कोरमा या बिरयानी में अगर आपको पैकेट वाले नहीं यूज़ करने तो बस इस तरीके से ग्राइंडर में अच्छी तरीके से या तो कूट लीजिए और जायफल का इस्तेमाल कीजिए। अब मैंने क्या किया है, आलूओं को फ्राई करने के लिए तेल में डाल दिया है। गरम गरम तेल उसमें डालना है। जब आपको आलू, ठंडे तेल में आलू नहीं डालना वरना पूरे नीचे चिपक जाएंगे। तो यहाँ पे आलूओं को मैंने अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करके निकाल लिया है ताकि हमारे आलू एक भी टूटे ना बिरयानी बनाने के वक्त। यहाँ पे प्याज लिया है मैंने, तो प्याज मैंने जो स्लाइस किया उसे डाल दिया है पूरा, और इसमें डाल रही हूँ मैं वापस वन टीस्पून नमक। इस तरीके से नमक को मैं कैलकुलेट करके डालती हूँ। प्याज में डालना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि जल्दी से प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए। अब मैं देखिए एक ही बर्तन ख़राब करके सारा कुछ काम करूँगी, बहुत ज़्यादा बर्तन फ्राइंग के काम अलग नहीं करती मैं। इसी तरीके से आलू प्याज को इसी में फ्राई करती हूँ। और बिलिस्ता भी देखिए ये स्टेज पे बन गया, ये बिलिस्ता थोड़ा सा और डार्क होगा तो बिलिस्ता बन जाएगा, लेकिन मैं थोड़ी इस तरीके से ये कलर पे आता है तो मैं निकाल लूँगी इसे, ताकि हमें ना गार्निशिंग जो हम लेयरिंग करते हैं ना फ्रेंड्स बिरयानी की, उसमें हम डाल सके। तो आपको भी अगर ज़्यादा बर्तन निकलने से बचाना है तो इसी तरीके से स्मार्टली काम कीजिए, एक ही पॉट में देखिए सारा काम आप कर सकते हो। तो थोड़ी सी बिलिस्ता मैंने निकाल ली हूँ। अब इसी प्याज और इसी तेल में मैं सारा मैरिनेटेड चिकन डाल दूँगी। ऊपर आप देख सकते हो थोड़ा सा जायफल मैंने बढ़ा दिया है क्योंकि चिकन एक अक्खी चिकन है और एक चुटकी इनफ नहीं है इसमें जायफल, क्योंकि हमने कोई भी पैकेट का मसाला नहीं डालना है। तो सारा चिकन दही समेत मसाले समेत मैंने इसमें डाल दिया है मैरिनेशन, और इसे बोल को मैं क्लीन कर दूँगी स्पैचुला स्पून की मदद से, ताकि कुछ भी रिस्क बर्बाद ना हो, वेस्ट ना हो। अच्छी से क्लीन करके मैंने डाल दिया है। अब फ्लेम हाई है, आप देख सकते हो बबल्स कितने आ रहे हैं। हाई फ्लेम पे मैं इसे फटाफट से मिक्स कर लूँगी ताकि दही बिल्कुल फटे ना।
दही का काफ़ी पानी रिलीज़ होगा। जब दही का पानी सूख जाएगा ना, उसके बाद हमको टमाटर डालना है। जब तक कि ये पूरा तेल ऊपर आ जाएगा और इसकी भुनाई हम करते रहेंगे। चिकन का जो भी ऊपर स्किन है ना फ्रेंड्स, आधे से ज़्यादा एट्टी परसेंट आपका चिकन है ना, ऊपर से जो स्किन है वो पूरी मेल्ट होके ऑयल बन जाएगा। इसीलिए आपने देखा होगा मैंने Biryani में ज़्यादा ऑयल नहीं डाले हैं, क्योंकि ये फ़ैट खुद ही अभी रिलीज़ होने लगेगा, चिकन के ऊपर की परत निकल जाएगी पूरी स्किन की और एकदम जूसी चिकन मिलेगा आपको। देखिए सारी मिर्चें डाल दिया, आप फाड़ के डाल देना मिर्चों को ताकि स्पाइस बढ़ जाए। मैंने अखी डाला है विथ ऑल गरम मसाला, सारे स्पाइसेस। इसे मैं भून रही हूँ, जब तक भूनूँगी जब तक तेल ऊपर आ जाए। फ्लेम को ज़्यादा बारीक नहीं करना है फ्रेंड्स, क्योंकि दही में काफ़ी पानी होता है और उसका पानी जले तक, खुश्क होए तक हमें पकाना है। तो यहाँ पे चिकन आप देखोगे सॉफ्ट होती जा रही है, इसका स्किन उतरते जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये मीडियम फ्लेम पे हम इसकी कुकिंग कर रहे हैं। बहुत अच्छे से देखिए दही का पानी सूख गया है और जो ऑयल ऊपर आता है ना, वो ऑयल ऊपर आ चुका है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, जो मैंने टमाटर को चॉप करके डाली हूँ, टमाटर मैं यहाँ पे डाल दूँगी। बारीक टमाटर कट करके आप डाल सकते हो और इसे मीडियम फ्लेम पे आप वापस से ना भून कर भून करके अच्छे से इसका लिड क्लोज़ कर देना। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाने चाहिए आपके। प्यारा कलर देखिए कितना आया है। अभी टमाटर का पानी खुद अपना रेड रिलीज़ होगा। जब तक यहाँ पे टमाटर सॉफ्ट हो रहे हैं, मैंने क्या किया है, जो अदरक लहसुन ख़त्म हो गया है, मैंने उसे पूरा देखिए ग्राइंड कर लिया है और बिल्कुल आपके सामने है कितना गाढ़ा और कितना ड्राई है। यानी देखिए इस तरीके से ना कोई भी कबाब्स पे भी आप मैरिनेशन लगा सकते हो, फ़िश पे, चिकन पे, कोई भी नॉन वेज डिशेस पे अगर आपको मैरिनेशन करना है तो आपका एकदम पानी वाला अदरक लहसुन आपको नहीं मिलेगा। जबकि ना ही मैंने इसमें तेल डाला है, ना ही कोई नमक। फिर भी आराम से आप फ्रिज में रख सकते हो पंद्रह से बीस दिन, कुछ भी ख़राब नहीं होता क्योंकि आप डेली यूज़ करोगे इसे। ये देखिए एकदम खुश्क है क्योंकि मैंने ना इसका लहसुन का छिलटा नहीं उतारा, अदरक का सिर्फ मैंने छिलटा उतार के बारीक कट करके हल्के से पानी में ग्राइंड कर लिया है और आराम से अभी पंद्रह बीस दिन की इस तरीके से फुर्सत हो जाती है। प्लास्टिक में भी रख सकते हो, लेकिन मैं प्रेफर करती हूँ इस तरीके से कांच में रखोगे ना तो ज़्यादा दिन उसकी लाइफ रहेगी। अब यहाँ पे देखिए टमाटर गल चुके हैं फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। मैं इसे और मज़ीद मिक्स कर रही हूँ। टमाटर ने काफ़ी अपना पानी रिलीज़ किया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी भुनाई करना, कलर देखिए माशाल्लाह, बिना कोई पैकेट वाले मसाले के, सिर्फ होममेड जो भी सारे हमारे घर के मसाले होते हैं उसी में मैंने बनाया है Biryani. अब यहाँ पे मैं आलू डाल रही हूँ क्योंकि काफ़ी पानी है। अब इस पानी को खुश्क होए तक पकाना है और जो हाफ डन आलू हमारे फ्राइंग में हो गए हैं वो इस इस स्टेज पे ना जाके पूरे फुल डन हो जाएंगे। तो फ्लेम है मीडियम, इसे मैं मिक्स करके क्लोज़ करके अगेन दस मिनट के लिए इसे कुक करने दूँगी जब तक ये तेल पूरा सेपरेट हो जाए और अच्छे से आलू और चिकन पूरी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए गैस कर दिया है ऑफ और एक साइड मैंने रख दिया है पानी गर्म करने। तेल साइड्स में देखिए आ चुका है। यहाँ पे चिकन भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है।
और आलू भी एकदम पक चुके हैं। कोतमीर डाल के मैं इसे ढक के रख दूँगी। जब हमारे राइस हो जाएंगे तो बस हम इसके दम दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए चावलों का पानी गर्म करने मैंने रख दिया है। इसमें मैं कुछ खड़े मसाले डालूँगी, गरम मसाला यानी कि दो से तीन तेज़ पत्ता, एक दो बादियान के फूल, दो हरी इलायची खुशबू के लिए और ज़ीरा हाफ़ टी स्पून। कोतमीर भी मैंने डाल दिया है एक मुट्ठी जितना, और इसमें मैंने डाली हूँ थोड़ा सा खोपरे का तेल। नमक आपको थोड़ा ज़्यादा डालना है, तीन से चार टेबल स्पून, ताकि नमक अच्छी तरीके से चावलों पे चढ़ जाए। पानी देखिए जो ज़्यादा था मैंने फेंक दिया है, थोड़ा सा मामूली पानी के साथ ये सारे चावलों को मैं इसमें डाल दूँगी। चावल आपको इतना पकाना है नाइन्टी परसेंट ऑलमोस्ट। मैं तो पूरे डन कर देती हूँ फ्रेंड्स, लेकिन थोड़ी सी कसर छोड़ती हूँ ताकि पाँच से छः मिनट में वो दम में हो जाए। ज़्यादा कुक करने से चावल गीले हो जाएंगे, लेकिन इतना पकाना है कि दम ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं। बहुत से लोग काफ़ी टाइम तक है ना दम देना पसंद करते, सबके देखिए अपने अपने तरीके होते। मैं तो पूरा नाइन्टी परसेंट चावल को पका ही लेती हूँ। फ्राइड राइस के लिए भी ये एकदम बेस्ट होता है कि नब्बे परसेंट जितना चावलों को पका ले, एक कनी छोड़ दे बस बारीक सा, ताकि बारीक पे हम दम पर रख सके पाँच से दस मिनट के लिए। तो यहाँ हल्के से चावल नीचे मैंने बेस पे छोड़ दिया है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी ताकि बेस में ना बिल्कुल भी हमारा मसाला राइस कुछ भी जले ना। और ये कच्चा तेल नहीं है, मैंने कुकिंग ऑयल जो कुकड किया हुआ ऑयल है उसे डाल दिया है। देखिए हल्का सा ग्रीजिंग हो गया। अब मैं इसमें सारा मसाला डाल दूँगी लेयरिंग के लिए। आपको तीन चार लेयर्स बनाना है तो आप वैसे भी बना सकते हो। मेरा स्टाइल ये है, मैं नीचे मसाला डालती हूँ और ऊपर पूरे राइस डालती हूँ। मसाला बिछा दिया है मैंने आलू और चिकन का, मैंने कोथमीर डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें बिलिस्ता। अब जो राइस मेरे पक चुके हैं, ये देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है, एकदम खड़े खड़े चावल और छुट्टे चावल है। तो चावलों को भी मैंने यहाँ पे ऊपर डाल दिया है। आप अपना मनपसंद यहाँ पे फूड कलर डालिए और बिरयानी को ज़बरदस्त तरीके से दम पे लगा सकते हो। आज मैंने इस्तेमाल किया सिर्फ रेड फूड कलर, क्योंकि ऑलरेडी इसमें वाइट कलर और येलो कलर आ चुका रहता है बिरयानी का। तो रेड फूड कलर मैंने ऊपर से डाला है। गार्निशिंग के लिए मैंने डाला है कोतमीर, हरा धनिया यानी कोरिएंडर लीव्स, और उसके साथ मैं डाल दूँगी बिलिस्ता। बिलिस्ता भी ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप हटा सकते हो। वैसे बिरयानी में बहुत मज़े का लगता है, बिरयानी में बिलिस्ता ज़रूर डाला करें। अब मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ घी, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया है मेरे बिरयानी में ज़्यादा तेल नहीं है, तो वो साइड में इतना तेल है ही नहीं कि मैं ऊपर से डालूँ, इसीलिए मैंने बस घी का इस्तेमाल किया है, देसी घी, और इसे मैंने दस मिनट के लिए रख दिया है दम पे। आपके पास ऑयल ज़्यादा है बिरयानी में तो आप ऊपर से बिरयानी का ही ऑयल डाल दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, दम हो गया है, दस से पंद्रह मिनट हो गया है। पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसका लिड ओपन किया है।
सॉफ्ट हैंड से बस ऊपर से पहले मैं मिक्स कर लूँगी ताकि कलर्स है ना अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और एक एक चावल छुट्टे हो जाए, वरना चावल एकदम गीले हो जाएंगे अगर आप एकदम गरम गरम में ज़ोर से मिला लोगे तो। और एकदम खिले खिले चावल बने हैं फ्रेंड्स, टेस्ट में भी इतना अच्छा, ज़्यादा ऑयली भी नहीं और मसाला इतना खूबसूरत दिख रहा है, खाने में भी ज़्यादा स्पाइसी नहीं और बिल्कुल बिरयानी की खुशबू इतनी किचन में फैल गई थी ना कि बच्चे भी बहुत खुश हो गए, हस्बैंड को भी बहुत मज़ा आ गई। देखिए बिना पैकेट के भी हम बना सकते हैं, लेकिन अभी क्या आजकल आसानी हो गई है क्योंकि पैकेट के मसालों में खुशबू भी होती है और जब इजी करना होता है काम को तो हम लोग प्रेफर कर लेते हैं पैकेट वाले मसाले की। लेकिन ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है कि बिरयानी के मसाले के बिना हम बिरयानी नहीं बना सकते, बिल्कुल बना सकते। इस तरीके से स्टेप्स फॉलो कीजिए और मज़े के बिरयानी घर में बनाइए अपनी फैमिली के लिए। देखिए इसका कलर भी कितना खूबसूरत है, एक एक चावल देखिए अलग है और बिल्कुल तेल तेल नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मसाले में अच्छा खासा तेल था। चिकन की बोटियाँ भी इतनी मुलायम नरम हुई है फ्रेंड्स, एक भी टूटी नहीं है, मतलब अंदर क्या पूरा सॉफ्ट हो जाता है ना, तो उस तरीके से पूरा बिरयानी में पूरा मैश नहीं हुआ है। एक एक बोटी और आलू एकदम खड़े खड़े और अलग अलग है, बहुत ज़बरदस्त बनती है। चावल भी देखिए एकदम छुट्टे हैं माशाल्लाह, कलर भी देखिए कितना मिक्स अच्छे से हो गया है, बहुत टेस्टी लगता है। इस तरीके से ज़रूर बनाइए अपनी फैमिली के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, मन चाहे रायते से, कचुम्बर से, चटनी से, जिससे आपको मर्ज़ी आप करिए इसे एंजॉय। मैंने तो यहाँ पे बना लिया है कचुम्बर, जिसमें मैं डालती हूँ टमाटर, प्याज, कोतमीर, हरी मिर्च और ककड़ी। ये देखिए फ्रेंड्स इसकी बोटी एकदम हलवे की तरह टूट रही है, एकदम मुलायम जैसे हो जाती है ना वैसी। आलू भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया, हमने तो इसे एंजॉय किया। आप भी जल्दी से किचन में जाके बना लीजिए अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए बिरयानी, और मुझे ज़रूर बताना आपको रेसिपी कैसी लगी। इंशाअल्लाह मिलती हूँ अगली वीडियो में। लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। बाय, अल्लाह हाफिज़।